तो दोस्तों मुनार फार्की को जैसे कि आप जानते हैं कि नुराग डोबाल ने चैलेंज किया था बॉक्सिंग फाइट के लिए इसके उपर अभी तक मुनार फार्की कोई रियक्शन देखने को नहीं मिला था कि उन्होंने चैलेंज एक्सेप्ट किया या फिर नहीं वो लड़ेंगे यूके राड़ से या फिर नहीं इस चीज को उन्होंने अपने ट्विटर इस से मैंसन किया है और क्या कुछ का है आपको सून लीजेगा प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा लिकिन आपको क्या है आप करते हो बोक्सिंग करता हो गया एक लिजे आपको उन्हां यह सोच रहे ते यह वुनार भाई हम कल यह सोच रहे थे कि मैच हुआ मैं विश की बॉलिंग देखकर जह सने चुरू में दो डेड़ बॉल दाली और फिर ट्रायल बॉल डाली तो मैं देखकर तो यह तो यही सोच रहा था कि हमें फील्ड पर आज कल क्रिकेट में इसना एंटर्टेंबन नहीं देखने को मिलता है. तो एहल विश को तो परस्नल ही लगता है कि यह यूट्यूब करियर छोड़के फील्ड पर आना चाहिए. ताकि entertainment की भी कमी ना हो कभी भी बट खी के अब सबकाशा अपना है बड़ी बात सा तौबा लेकिन मैं जितना कल खेला ना मैं उससे अच्छा खेलता हूँ भाई लेकिन भाई वो ground पे ऐसे legends के बीच में एक अलग pressure होता है और उसका भी तो उसका सवाल यही आया है कि इससे पूछो कि कमेंडी में धर्म क्यों जाता है पूछो ऐसे बोल रहा है आप इसका जवाब देना चाहते हो या आप भी पर है वरना it's okay भाई इसका जवाब मैं बहुत बाहर दे चुका हूँ और वही है कि इंटरनेट पर कभी खतम नहीं होगा चार दिन बाद कोई नया है ट्विटर आइडी लॉग इन बनाएगा वो कोई वीडियो देखेगा और बोले अरे इसने ये किया चलो उसको जाके गाली देता हूँ बढ़ उसको नहीं पता चार साल में क्या क्या गुजर चुका लेकिन वही है कि हर इंसान को तुम जस्तिफाई नहीं कर पाऊगे आपका काम आपका करम आने वाला वक्त हर चीज का जवाब होता है और मैं इतना फेट तो रखता हूँ कि आने वाला वक्त आज मेरे को उस दौर भी देख लिया और आज यह भी दौर दिखा रहा है कि भाई जो लोग नहीं पसंद करते तो भी प्यार भेचते क्योंकि जान गए जानते है एक इन जो जो नेरेटिव चलता है वो नेरेटिव से गलत फेमी पालना या गलत समझना किसी को आउट ऑफ कॉंटेक्स किसी चीज को लेना बहुत आसान होता है लेकिन इनसान और डीटेल में जानता है तब पता चलेगा कि भाई मैं कहां मोदक खाता हूं मैं कहां फुल जड़ियां जलाता हूं और कहां होली खेलता हूं तो